आज दुनिया में कोई भी भारत के लिए अब सब जब बोलता है तो इन्हें उस पर तुरंट विश्वास हो जाता है तुरंट उसको कैच कर लेते हैं ऐसा मेंगनेटिक पावर है कि भारत खिदाव हर तीजे तुरंट पकड़ लेते हैं जैसे कोई विदेशी एजनसी कहती है कि भुखमरी का सामना कर रहा कोई कई देश भारत से बहतर है ऐसा जूठी बात आएगी तो भी पकड़ लेते हैं और हिंदुस्तान में प्रचार करना शुरू कर देते हैं भारत को बदनाम करने में क्या मजा आता है दुनिया में कोई भ लेते की बातों को मिट्टी के ढेले जैसी जीस की मतना हो ऐसी बातों को तवज्जु देना कि कॉंग्रेस की फित्रत रही है और तुरंथ उसका भारत में एंप्लिफाय करना प्रचार करना पूरी को सिट्रिम लग जाती है कोरोना में कि महामारी आई भारत के वाई गयाव प्रचार कोने मेड़ीन इंडिया वैक्सिन बनाया उन्हें भारत के वैक्सिन पर भरोसा नहीं उनको भारत के वैक्सिन पर भरोसा यह इनकी सोच रही आज अगर देख जी अगरे देश के कोटी कोटी नागरी कॉने भारत के वैक्सिन पर विश्वाद जताया इनको भारत के सामरते पर विश्वाद नहीं है इनको भारत के लोगों पर विश्वाद नहीं है लेकिन इस सदन को मैं बताना चाहता हूँ इस देश का भी भारत के लोगों का कॉंग्रेस के प्रती पती नो कॉन्पिडेंस का भाव बहुत गहरा है। आदेनियत देख जी देश के कई हिस्सों में कॉंग्रेस को जीत दर्जा करने में हनेक दसक लग गए हैं। कॉंग्रेस की आखरी बार 1962 में जीत हुई थी। 61 वर्षों से तमिल लाडू के लोग कह रहे हैं। कॉंग्रेस नो कॉंफिडेंस। तमिल लाडू के लोग कह रहे हैं। कॉंग्रेस। पस्चिम बंगाल में उन्हें आखरी बार जीत 1972 में मिली थी। पस्चिम बंगाल के लोग 54 सालों से कह रहे हैं। कॉंग्रेस। उत्तर प्रदेश और बिहार और गुजरात। कॉंग्रेस आखरी 1985 में जीती थी। पिछले अलगतीस वर्थों से वहां के लोगोंने कॉंग्रेस को कहा है। वहां के लोगोंने कॉंग्रेस को कहा है। त्रिपुरा में उन्हें आखरी बार 1988 में जीत मिली थी। 35 वर्षों से त्रिपूरा के लोग कॉंग्रेस को कह रहे हैं कॉंग्रेस ओडिशा में कॉंग्रेस को अखरी बार 99.5 में जीत नसीब हुई थी यानि ओडिशा में भी 28 वर्षों से कॉंग्रेस को एक ही जवाब दे रहा है उडिशा कह रहा है नागा लेन में कॉंग्रेस की आखरी जीत 1988 में हुई थी यहां के लोग भी 35 वर्षों से कह रहे हैं कॉंग्रेस कॉंग्रेस बिल्ली आंदरपदेश और पस्ति मंगा में तो एक भी विदायत खाते में नहीं है जंता ने कॉंग्रेस के पती बार बार लोग कॉंग्रेस गोशिट किया है कॉंग्रेस